तो इस वीडियो में हम टेस्ट करने वाले इस 3 Sisters के Ginger Beer को जो नॉन अल्कोहलिक है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस तरह से जो आपको इसकी ग्लास बॉटल जो है देखने मिल जाएगी। यहाँ पे इन्होंने एज यूजुअल नॉन अल्कोहलिक लिखा है, ऑल नेचुरल लिखा है, नो आर्टिफिशियल फ्लेवर, कलर्स और स्वीटनर। तो यहाँ पे ब्रांड का आप नाम देख सकते हो, अगेन यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। इस तरह से इसकी कैप जो आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगी। बात करते हैं इसके नेट कंटेंट की, तो यहाँ पे जो इसका नेट कंटेंट आपको देखने मिल जाएगा जो है 330 ml। बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की जो है 99 रुपीज़। Ingridents की बात करें तो यहाँ पे इसके सारे Ingridents जो आपको देखने मिल जाएंगे। अगेन यहाँ पे जो है कौन सा इंग्रेडिएंट कितने परसेंट ऐड किया यहाँ पे इन्होंने जो है क्लियरली मेंशन नहीं किया है। साथ ही में यहाँ पे आप देख सकते हो शुगर इसमें आपको देखने मिलेगी, Barley Malt है एज यूजुअल। और ये जो इंग्रेडिएंट है इसके बारे में आपको जो आपको दिखा देता हूँ, बता देता हूँ एग्जैक्टली क्या इंग्रेडिएंट है। तो ये जो इंग्रेडिएंट आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है, जिसको आपको प्रोनाउंस करने में भी प्रॉब्लम होता होगा, तो ये वो इंग्रेडिएंट है। तो एक तरह से जो है आपके प्रोडक्ट में जो है फोम यानी कि झाग लाने के लिए जो है, बबल्स वगैरह लाने के लिए जो है इसे यूज़ किया जाता है। तो ये वो जो है इंग्रेडिएंट है, यहाँ पे इसे सोप बार्क करके बताया जा रहा है। तो इसके बारे में आप और जो है पढ़ सकते हो जो ये वाला इंग्रेडिएंट है। साथ ही में यहाँ पे Barley Malt भी लिखा है। अगर Barley Malt के बारे में आपको पता नहीं होगा तो वो भी आपको दिखाता हूँ कि ये Barley Malt जो है सारे Non Alcoholic Beer में यूज़ किया जाता है। ये होता है Barley Malt. इसके बारे में भी बहुत सारे एफ ए क्यू है, ये भी आप देख सकते हो क्वेश्चन आंसर के साथ ऑनलाइन सारी चीज़ें। फिर जो है बात करते हैं इसके न्यूट्रिशन फैक्ट्स की, और यहाँ पे और भी आप चीज़ें देख सकते हो। Contains Caramel, Caramel फ्लेवर होगा शायद इसमें, कलर है इसमें Permitted Natural Colour है, और कुछ फ्लेवर इसमें आर्टिफिशियल फ्लेवर इन्होंने ऐड किए। Ready to drink malt based beverage. यहाँ पे जो इसके न्यूट्रिशन फैक्ट्स आपको जो देखने मिल जाएंगे एज पर 100 ml। इसका नेट कंटेंट है 330 ml, तो अंदाजा लगा सकते हो पर 330 ml जो आपको इसमें से कितनी शुगर, साथ ही में जो है कार्बोहाइड्रेट और जो है कैलोरी मिलने वाली है। Manufacturing date and best before यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो shelf life from date of manufacturing ये 8 मंथ्स है। अगेन आपको कूल एंड ड्राई प्लेस में रखना है, अवॉइड फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट जो एज यूजुअल सारे प्रोडक्ट्स को जो है होता है। बात करते हैं मैन्युफैक्चरर की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग है आधार बेवरेजेस भांडुप वेस्ट मुंबई महाराष्ट्र में होती है, इनका लाइसेंस नंबर है। और मार्केटेड बाय भी जो है सेम ही है, आधार बेवरेजेस, सेम एड्रेस आपको देखने मिल जाएगा, इनका लाइसेंस नंबर है। एंड, एंड यहाँ पे लिखा है प्रोडक्ट ऑफ इन्फ्यूज़, तो ये एग्जैक्ट शायद इन, ये इनका पेरेंट ब्रांड होगा ये इन्फ्यूज़। तो यहाँ पे आपको जो है सारी चीज़ें देखने मिल जाएंगी। कुछ क्वेश्चन क्वेरीज होंगी प्रोडक्ट के बारे में तो आप जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हो इस नंबर पे, इस मेल आईडी पे, इनकी साइट पे भी आप जो इन्हें विजिट कर सकते हो। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं और टेस्ट करते हैं। यहाँ पे जो है I S O 9001 certificate, certificate यहाँ पे इन्होंने जो है दिखाया हुआ है। और यहाँ पे और कुछ है जो पढ़ने में नहीं हो रहा है ठीक से, तो अभी इसे ओपन करके जो है टेस्ट करते हैं एग्जैक्टली कैसे बियर है। इससे पहले भी जो बहुत सारी मैंने जो है Non Alcoholic Beer जो है टेस्ट की है, ट्राई की है। तो अभी जो इस बार इस 3 Sister की जो है बियर को टेस्ट करके देखते हैं। मैं फर्स्ट टाइम जो है इसे ट्राई करने वाला हूँ।
तो चलिए इसे जो है, और यहाँ पे कलर आपको देखने मिलेगा क्योंकि इन्होंने जो है ये कलर इसमें यूज़ किया है। तो कुछ इस तरह से जो है आपको बियर जो एक तरह से देखने मिलती है। कलर वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो, एकदम ऐसा लगता है कि रियल बियर ही है। यहाँ पे झाग वगैरह आप देख सकते हो जो ऊपर आया है, जो इंग्रेडिएंट इन्होंने ऐड किया उसके वजह से। और मुझे अच्छी स्मेल भी आ रही है जिंजर की, क्योंकि ये जो है जिंजर फ्लेवर जो है बियर आपको यहाँ पे देखने मिलती है। तो वैसे यहाँ पे जो है मुझे उसकी स्मेल भी आ रही है। तो चलिए अब जो इसे आ, मैं टेस्ट करके देखता हूँ एग्जैक्टली जो ये कैसे जो है जिंजर फ्लेवर बियर आपको देखने मिलती है 3 Sisters की। तो एज यूजुअल जो है जिंजर की टेस्ट यहाँ पे आपको देखने मिल जाती है। और इन्होंने बार्ले माल्ट यूज़ किया है। तो मैं पहले भी अपने वीडियो में बता चुका हूँ कि जो बार्ले माल्ट यूज़ होता है जिस नॉन अल्कोहलिक बियर में, उसमें जो रियल बियर होती है उससे बहुत सिमिलर टेस्ट होती है, मतलब थोड़ी बिटर लगती है वो बियर, लेकिन ये बिल्कुल वैसी बिटर देखने नहीं मिलती है टेस्ट में। कैरेमल की जो है हल्की सी इस पर टेस्ट आपको जो बहुत देखने बहुत मिनिमल है, और जिंजर की बहुत अच्छी यहाँ पे जो इसमें टेस्ट जो आपको देखने मिल जाती है। और ऐसा लगता है आपको ये जो है सॉफ्ट ड्रिंक पी रहे हो। इवन जो नॉन अल्कोहलिक बियर होती है उसमें जो है बार्ली माल्ट की वजह से जो है थोड़ी बिटर टेस्ट आती है इस इंग्रेडिएंट की वजह से, लेकिन वैसे जो है इसमें मुझे देखने नहीं मिला। मैं वैसे एक्सपेक्ट कर रहा था टेस्ट कि सिमिलर टेस्ट होगी जो इससे पहले मैंने कुलबर्ग या फिर और एक ब्रांड है जिसका मुझे नाम नहीं याद है, उस ब्रांड की वगैरह जो मैंने non alcoholic beer ginger flavour ली थी, तो उसमें जो बार्ली माल्ट की वजह से मुझे उनकी, उनकी टेस्ट इतनी पसंद नहीं आई थी। बट इसमें जो है बार्ले माल्ट होने के बाद भी जो है इसकी टेस्ट जो है आपको अच्छी देखने मिलती है। मतलब एक, एक तरह से मैं कहूँगा कि बहुत क्लोज टू कोल्ड ड्रिंक जो आपको देखने मिल जाती है। नहीं तो मैं दूसरे बियर जो इतने भी पीता नहीं हूँ जितने मैं यहाँ पे आपको पी के जो इसके बारे में बता रहा हूँ, क्योंकि इसकी टेस्ट जो डेफिनेटली अच्छी है। तो आप ज़रूर इस जो है 3 Sisters के जो जिंजर बियर को ट्राई कर सकते हो जो नॉन अल्कोहलिक है। और अगर आपको एकदम बियर वाली टेस्ट चाहिए, मतलब नॉन अल्कोहलिक बियर वाली लेकिन बियर सिमिलर टेस्ट चाहिए, तो मैं कहूँगा आप इसके जगह पे और कोई दूसरे ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इसमें वैसी जो एकदम बियर वाली टेस्ट जो आपको नहीं मिलेगी नॉन अल्कोहलिक होने के बाद भी। तो ये तो हमारा वीडियो 3 Sisters के जिंजर फ्लेवर बियर का। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्वेश्चन कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।